nitish kumar की सरकार से इस्तीफा देने के एक हफ्ते बाद jitan ram manjhi के बेटे और हम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष कुमार सुमन ने अपने पिता jitan ram manjhi के साथ देश के गृह मंत्री amit shah के साथ मुलाकात की है। अ, क्या बातचीत हुई आपकी amit shah जी के साथ और नित्यानंद राय भी शामिल थे, आप लोग NDA में शामिल हो गए?
जी, आज हमने जो हमारी मुलाकात हुई गृह मंत्री जी के साथ, तो हम लोग ने सैद्धांतिक सहमति दी। उनसे बात क्रम में उनसे सारी बातों पर विचार करने के बाद विभिन्न पहलुओं पर, सामाजिक पहलू है, राजनीतिक पहलू है, इन सब बातों पर विचार करने के बाद हमने सहमति जताई कि हम आपके साथ चलेंगे। और आज हमने उनको कंफर्म किया कि आपके साथ हैं। और आने वाला समय में जो बातें विधिवत रूप से होती हैं और जो सब सीट शेयरिंग और जो भी है वो तो बात की चर्चा है।
यानी आप NDA में शामिल हो गए हैं और अब आप लोकसभा चुनाव साथ लड़ेंगे?
जी, हमने सहमति जता दी है कि हम आपके साथ चलेंगे, तो निश्चित तौर पर हम NDA के पार्ट हो गए हैं और लोकसभा विधानसभा चुनाव साथ में लड़ेंगे। अब वो किस रूप में होगा, कितना होगा, वो आने वाला समय तय करेगा।
सिर्फ एक हफ्ते में आप उधर से इधर आ गए। जब आप लोग गए तो ये आरोप लगा कि आप लोग खबरें लीक कर रहे थे और आज जब आप इधर आ गए हैं तो कहा गया है कि ये तो पहले से ही पता था कि आप लोग इधर मिल गए हैं, तो इस पर आप क्या कहें?
अब कौन सी खबरें लीक कर रहे थे ये तो जानकारी मुझे नहीं है, और अगर खबरें लीक कर रहे थे तो बता देते हैं कि आप खबरी हैं, भेदिया हैं, आप हमारे पार्टी से, हमारे गठबंधन से अलग हो जाइए। हमको मर्ज करने के दबाव क्यों डाल रहे थे? अगर हम मर्ज करके उनके साथ रहते तो खबर नहीं करते क्या? अगर जो जासूस है वो तो किसी भी फॉर्म में रह करके जासूसी कर सकता है। वो तो और अच्छा है कि आपके पास चला जाए और सारी बातों को बताने के लिए कुछ अगर व्यक्तिगत फ़ायदा लेना होता तो आपकी खबर को हम करते हैं। और ऐसी कौन सी खबर आपके पास थी जो आपके मीडिया भाई बंधुओं के पास नहीं पहुंचती है? ऐसी कौन सी मीटिंग आप कर लेते हैं जो आपके पास खबर नहीं होती, जो आप एक एक बात बोलते हैं वहाँ के सारे चैनल के माध्यम से बाहर निकल रही है, तो ये कौन सा खबर की बात कर रहे हैं मुझे अभी तक समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन जो बोल रहे हैं उनको बोलने दीजिए। और ऐसी कोई बात नहीं थी कि पहले से तय था। आपने एक रास्ता दिखाया, आप एक गरीब और दलित को बताया कि आप इस लायक नहीं हो कि हम आपसे बात करें, आप मेरे पैर के नीचे रहो और आप पार्टी में शामिल हो जाओ तब तुमसे बात करेंगे। तो गरीब दलित का भी स्वाभिमान है, तो उस स्वाभिमान के रक्षा के लिए, उनकी आवाज़ बने रहने के लिए, अपने आप को अस्तित्व में बना के रखने के लिए, उनकी लड़ाई लड़ने के लिए हम लोग के पास क्या विकल्प थे? हमारे पास विकल्प दो ही तीन विकल्प थे। उन विकल्पों पर हम तैयारी किए और हमारे राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने हमको अधिकृत किया। तो आज जब मुलाकात हुई, और मुलाकात होने के बाद सारी बातों पर हमने चर्चा की, उनसे इन सारी बातों पर चर्चा की और उनका आश्वासन आया कि नहीं, गरीब के साथ हम भी हैं, भारतीय जनता पार्टी भी गरीबों के लिए काम करती है और जिस हिसाब से राष्ट्रपति बनाने का काम और जहाँ भी मुख्यमंत्री बनाने का काम, हर जगह दलितों के लिए काम करती है भारतीय जनता पार्टी। तो हमको लगा नहीं, भारतीय जनता पार्टी जी के साथ रहना चाहिए। और गृह मंत्री जी के हम सबने आश्वासन दिया कि हम आपके साथ हैं और उनका भी आश्वासन आया कि आपके साथ हैं और आपका हम हर संभव हम लोग मदद करेंगे और हम लोग एक हो जाइए, एक होकर के बिहार के नहीं पूरे देश की राजनीति कीजिए और आने वाला विधानसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार वहाँ बनेगी। तो हमने आज सहमति दी, बाकी बातें जो होनी है वो स्टेट लेवल पर होनी है, सीट शेयरिंग हो चाहे कोई भी बातें हो, चाहे विधिवत घोषणा करने की बात हो, तो ये सब स्टेट लेवल पर होगी, लेकिन एक सहमति हमारी बन गई।
amit shah जी ने क्या कहा, क्या भरोसा दिया है उन्होंने आप?
amit shah जी देखिए, भरोसा क्या होता है? भरोसा तो ये है कि साथ चलेंगे, भरोसा तो यही है कि हम जिन मुद्दों को लेकर चल रहे हैं, गरीबों की आवाज़ बनने के उनके साथ हो रहेंगे, हमको उन, उसमें सहयोग करेंगे। और क्या भरोसा होता है राजनीति में? तो एक, एक तरह से बातें होती है, उसी कमिटमेंट का ही बहुत बड़ा वैल्यू होता है। बाकी क्या मिलना है ना मिलना है तो एक यूनिट है, स्टेट यूनिट है, वहाँ बैठ के ही तय होगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में ऊपर से कुछ नहीं होता है, सब नीचे से होता है। तो बातें होंगी और आने वाला समय में हम लोग वहाँ पर जाकर के विधिवत घोषणा भी करेंगे।
आने वाले दिनों में क्या प्रधानमंत्री जब वापस आएंगे अमेरिका से तो उनसे भी मुलाकात का कोई कार्यक्रम है?
अभी तो ऐसा नहीं तय है, लेकिन हम लोग कोशिश करेंगे कि माननीय प्रधानमंत्री जी का भी आशीर्वाद लिया जाए और निश्चित तौर पर हम लोग की मुलाकात होगी। अब वो एक महीना डेढ़ महीना में हो, जब भी हो।
जब आप NDA में आ गए हैं, बिहार में जो 40 सीटें हैं, पिछली बार उनचालीस सीटें NDA ने जीती थी, अब आप क्या कहेंगे आज NDA में आकर के कितनी सीटें जीतने का आप दावा करते हैं?
देखिए, दावा क्या करना है, जीतना है और चालीसों सीट पर तैयारी हमारी मजबूती से रहेगी और चालीसों सीट जीतने का कोशिश करेंगे। उसमें दावा हुआ कुछ नहीं होता है, बाकी जनता तय करती है ना, जनता का आशीर्वाद है, जनता भाई नरेंद्र मोदी जी के साथ है, तो हम समझते हैं जब उनचालीस दिए तो चालीस भी देने में उनको कोई परहेज नहीं है। तो हम लोग को पूरा विश्वास है कि जिस तरह से नौटंकी किया जा रहा है स्टेट में, तेईस तारीख को कि सबको बुलाया जाएगा, सबको मिलाया जाएगा, एक लीडर चुना जाएगा, लॉटरी हुआगा, तो ये सब जब हो आप सोच रहे हैं, ये भविष्य की बात है। एक नेता जो इतना मजबूत नेता है, इतना स्टैब्लिश नेता है, जिसको पूरी दुनिया रिकॉग्नाइज करती है, पूरे दुनिया के लोग मान रहे हैं, अब जब उनके सामने एक चेहरा खोज रहे हैं, चेहरा नहीं मिल रहा है, आप कब तक खोजेंगे और कि गुमनामी के अंधेरे में खो जाएंगे, लॉटरी होगा, जिनका लॉटरी लगेगा उसको मानेंगे नहीं मानेंगे, तो इस तरह का ओहा पोह जो की स्थिति है वो क्या नरेंद्र भाई मोदी से मुकाबला करेंगे। इसलिए हम कहते हैं चालीसों सीट हम जीतेंगे।
आखिरी में पूछ रहा हूं, jitan ram manjhi के बारे में एक तमाम कयास लगाए जा रहे हैं कि वो राज्यपाल बन सकते हैं। jitan ram manjhi Lok Sabha चुनाव लड़ेंगे या राज्यपाल को लेकर के कोई डील हुई?
नहीं, ऐसी कोई डील नहीं हुई है और अभी तक कोई बातें तय नहीं हुई है। बातें ये सब हो जाएगी आने वाला सब।
आप लोग अपनी तरफ से कितनी सीट पर लड़ने की तैयारी कर रहे हैं? हम पार्टी कितनी सीट का दावा करती है?
देखिए, हाँ, हम पार्टी अभी तक कोई दावा नहीं की है और जब तक हम कोई बात नहीं कर लें वहाँ पर स्टेट स्तर पर, और तो इस तरह की बातें अभी नहीं बोलनी चाहिए। ऐसे तैयारी तो हम सब सीटों पर कर रहे हैं और हमारी तैयारी रहेगी, हम जितना मजबूत होंगे उतना ही सहयोगियों के सपोर्ट करेंगे, लेकिन अभी इस तरह की कोई बातें नहीं हुई है। आने वाला समय में सारी बातें हो जाएंगी।
शुक्रिया बात करने के लिए। तो जहां एक तरफ santosh suman दावा कर रहे हैं कि जो अगला लोकसभा चुनाव होगा और विधानसभा चुनाव होगा BJP के साथ गठबंधन में रहेंगे। लोकसभा चुनाव के लेकर दावा कर रहे हैं कि बिहार में क्लीन स्वीप होगा और अगले विधानसभा चुनाव को लेकर दावा कर रहे हैं कि nitish kumar की सरकार जाएगी, BJP की सरकार आएगी। देखना यह भी होगा कि एक बार फिर BJP के पाले में आई है हम पार्टी, ये सिलसिला इस बार कब तक चलता है। कैमरा पर्सन निखिल रस्तोगी के साथ जैनेन्द्र, एबीपी न्यूज, delhi.